नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपके लिए ये वीडियो कंप्लीट हिंदी भाषा में ला रहा हूँ। जैसा कि रीजनल रूरल बैंक का एग्ज़ाम आने वाला है तो बहुत सारे स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम हो रही है कि हिंदी में हमें किन किन चीज़ों को पढ़ना चाहिए ताकि हम वहाँ पर जो मेंस के लिए 40 मार्क्स के लिए कैसे तैयारी करें। क्योंकि प्रीलिम्स में केवल आपका रीजनिंग और आपका क्वांटिटेटिव Aptitude पूछा जाएगा, लेकिन जो लोग इंग्लिश वाले पेपर को नहीं देना चाहते उनके पास ये ऑप्शन रहेगा कि वो सामान्य हिंदी का पेपर दे सकते हैं और उस हिंदी के पेपर में क्या-क्या चीज़ें उनको पढ़नी चाहिए, कैसे क्वेश्चंस वहाँ पर फॉर्म होंगे या फिर कौन सी बुक्स हमें प्रेफर करनी चाहिए जिनसे हम वहाँ पर अच्छे मार्क्स ला सकें। तो दोस्तों, अगर आप आरआरबी के एग्जाम्स को आपने फिल किया है और आप इस पेपर के लिए अपीयर होने वाले हैं तो आप ये वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखें, क्योंकि मैं यहाँ पर आपको तीन चीज़ें बताऊंगा। पहले मैं आपको बताऊंगा कि क्वेश्चंस आपके कैसे बनेंगे, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आपको व्याकरण, ग्रामर में क्या-क्या चीज़ें, हिंदी व्याकरण में क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी है, टॉपिक कौन-कौन से आपको कवर करने हैं। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि बुक्स कौन-कौन सी मार्केट में अवेलेबल हैं जिनको आप कवर कर सकते हैं इन सारे टॉपिक्स के रिस्पेक्ट में। फाइन। तो अगर आप पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं तब आप इस चैनल पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट करके आप अपनी बातें यहाँ पर रख सकते हैं और साथ में इस वीडियो को शेयर करें। तो ये वीडियो कंप्लीटली हिंदी भाषा में है जो मैं आप तक लेकर आ रहा हूं। दोस्तों सबसे पहले जो पेपर का पैटर्न होगा, ये मैंने काफ़ी एनालिसिस किया है बुक्स को कलेक्ट करके, उसके बाद में मैं आप तक ये लाया हूं। तो पहला प्रश्न आपका गद्यांश से रिलेटेड आता है। देखिए गद्यांश का आपने इंग्लिश ट्रांसफॉर्मेशन में अगर मैं बात करूं तो इसका मतलब क्या होता है, कंप्रहेंशन। ठीक है, तो कंप्रहेंशन जो होता है वो 10 मार्क्स से लेकर 15 मार्क्स तक का आपका पूछा जाता है, लेकिन इन 15 मार्क्स को आप एक स्टोरी पढ़कर नहीं बना सकते। अगर वहां पर आर्थिकी मतलब इकोनॉमिक से रिलेटेड पैसेज आ जाता है तो वहां पर ऐसे कॉम्प्लिकेटेड टर्म्स होंगे, कुछ वहां पर स्पेलिंग मिस्टेक्स भी होंगी, वाक्य अशुद्धि, तो वो आप कैसे करोगे। तो इसलिए वहां पर हमें कुछ चीजें और भी साथ में पढ़नी होंगी। तो मैं जस्ट अभी आपको वो ऐसे पांच प्रश्न बताऊंगा जो आपके 40 मार्क्स को कवर करते हैं। तो जो गद्यांश है हमारा वो 10 नंबर से लेकर 15 मार्क्स तक का आता है। और बर्तनी अशुद्धि, बर्तनी अशुद्धि को हम कहते हैं स्पेलिंग मिस्टेक। ओके, इसको हम क्या कहते हैं, स्पेलिंग मिस्टेक। तो स्पेलिंग मिस्टेक जो है वो हमारी पांच मार्क्स की बेसिकली पूछी जाती है। ओके, जिसको हम बर्तनी अशुद्धि कहते हैं। वहां पर क्या होगा कि आपको एक सेंटेंस दिया होगा जिस सेंटेंस के अंदर पांच से छह स्पेलिंग यूज हुई होंगी और उन स्पेलिंग जो बर्तनी दी होगी उसमें आपको जो गलत होगी, अशुद्धि होगी जिसमें, उसको आपको आइडेंटिफाई करना होगा, उसको आपको बाहर निकालना होगा। ओके, अब अगर मैं वाक्य अशुद्धि की बात करता हूं तो पांच मार्क्स का वाक्य अशुद्धि का भी हमारा प्रश्न आएगा। वाक्य अशुद्धि में क्या दिया होगा, सपोज करिए आपको एक सेंटेंस कंप्लीट दिया है, एक आपको वाक्य दिया होगा और उस वाक्य का जो फॉर्मेशन होगा, जो उसका गठन होगा, वो एक प्रॉपर तरीके से नहीं होगा। मतलब कि उस वाक्य में कुछ ऐसी व्याकरण से रिलेटेड अशुद्धियां होंगी जिनको आपको आइडेंटिफाई करना है और आपको बताना है कि किस पार्ट में ये अशुद्धि है। ओके, और इन सब चीज़ों को आप जब प्रैक्टिस सेट सॉल्व करना स्टार्ट करोगे तब आपको समझ में आएगा। और मैं यहाँ पर आपको साथ में और भी चीज़ें बताऊंगा कि आपको किन किन टॉपिक को कवर करना होगा, तब आप इन पांच क्वेश्चंस को कवर कर पाएंगे। अगर मैं बात करूं प्रश्न नंबर चार, जो आपका प्रश्न फोर होगा, उसमें एक आपको ऐसा प्रश्न दिया होगा जिसमें सात वाक्य दिए होंगे। लाइन से आपको सात वाक्य दिए होते हैं, ए बी सी डी इस तरह से, और उन वाक्यों को आपको एक व्यवस्थित ढंग में लगाना होगा, मतलब एक मीनिंगफुल फॉर्मेट में। ओके, तो जैसा कि हम इंग्लिश के सेक्शन में सॉल्व करते हैं तो पैराजम्बल्स को बनाते हैं, वही पैराजम्बल्स हमें हिंदी की फॉर्मेट में दिया होगा। और एक चीज मैं यहां पर क्लियर करना चाहूंगा कि आपको पिक्चर की फॉर्मेट में मैं यहां पर बताता हूं दोस्तों। सपोज करिए कि आप आरआरबी का पेपर दे रहे हैं और आपके पास में दो ऑप्शंस आएंगे, या तो आप इंग्लिश को चूज करें या फिर आप हिंदी को चूज करें। तो आपने अगर कोई भी अगर हिंदी चूज कर दिया तो सारे प्रश्न आपके हिंदी में आएंगे, और इंग्लिश को आपने चूज कर दिया तो सारे प्रश्न आपके इंग्लिश में आएंगे। एक चीज कुछ लोगों के माइंड में यह भी डाउट हो सकता है कि सर जो चीजें इंग्लिश में लिखी हुई होंगी क्या उन्हीं चीजों का हिंदी में रूपांतरण किया गया होगा? ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। हिंदी का पैसेज, हिंदी का वाक्य शुद्धि, हिंदी का गद्यांश, हिंदी का जो भी प्रश्न आएगा वो बिल्कुल अलग होगा इंग्लिश वाले प्रश्न में। ओके, तो ये चीज भी आप माइंड में ध्यान रख लें। लास्ट में एक क्या होगा, एक आपको परिच्छेद दिया होगा। परिच्छेद भी देखिए गद्यांश की तरह ही होता है। इसमें क्या होता है, एक लगभग 200 या 150 वर्ड का एक बड़ा सा पैसेज या गद्यांश होता है और इसमें यहाँ पर ब्लैंक दिए होंगे, जैसे थोड़ी सी कहानी लिखी और बाद में एक रिक्त स्थान दे दिया, फिर एक कहानी, फिर रिक्त स्थान, फिर रिक्त स्थान, फिर एक कहानी, ऐसे करके आपसे पांच से सात प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अगर दोस्तों आपका गद्यांश जो है वो दस नंबर का आता है तो आपसे रिक्त स्थान भरने के लिए एक प्रश्न आपका पांच नंबर का भी आ सकता है। अगर आप इस सेक्शन पर आप हिंदी में बहुत अच्छे मजबूत हैं, आपने हिंदी में बहुत सारी चीजें सॉल्व की हैं, तब आप इस सेक्शन को आसानी से भी बना सकते हैं। दोस्तों मैंने ये सारी रिसर्च केवल आप लोगों के लिए की है ताकि आप लोगों के पास में ऐसी सुविधाएं सारी पहुंच सकें कि आपको क्या पढ़ना है, एग्जाम्स में क्या चीजें पूछी जाती हैं। मुझे पता है कि ये चीजें कुछ ऐसी चीजें हैं जो कोचिंग इंस्टीट्यूट में ही केवल बताई जाती हैं, तो मैं ये केवल आप तक लाना चाहता हूं कि आप भी इन चीजों को समझ सकें। और ये मेरा जो एनालिसिस है, जो मेरा विश्लेषण है, ये मैंने किताबों से लिया हुआ है। ओके, तो यह हमारा 40 मार्क्स का प्रश्न बेसिकली आएगा। अब हमें क्या-क्या चीजें पढ़नी होंगी, पहले तो मैं बताऊंगा आपको व्याकरण का ज्ञान आना जरूरी है, मूल ज्ञान।
जो हमारा फंडामेंटल नॉलेज होती है वो हमें पता होनी जरूरी है। दूसरी चीज अगर मैं बात करूँ तो शब्द के जो भेद होते हैं, जिसको हम कहते हैं तत्सम और तद्भव, ये भी हमें पढ़ने पड़ेंगे। तो ये हमारे सिलेबस के रिस्पेक्ट में मैं आपको बता रहा हूँ। और टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस आपने देखा होगा, वाक्यों के प्रकार, कितने तरीके के वाक्य होते हैं, प्रश्नवाचक वाक्य क्या है, नकारात्मक वाक्य क्या है, सकारात्मक वाक्य क्या है, ये भी हमें पता होना जरूरी है। अब आप कहेंगे सर वहां प्रश्न तो दूसरे आएंगे, लेकिन हम इन चीजों को क्यों पढ़ें? अगर आप इन चीजों को नहीं पढ़ते हैं तब आप उस तरह के प्रश्न को बनाने में आप बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपको फील होगा, आपको लगेगा कि ये प्रॉब्लम मुझसे सॉल्व नहीं हो सकती, ओके, या होगी तो आपसे गलत हो सकती है। लेकिन अगर हमें किसी भी चीज को सॉल्व करने से पहले अगर मुझे उसके बेसिक्स पता होते हैं, उसकी फंडामेंटल नॉलेज, उसकी मूल बातें पता होती हैं, तब हम उन चीजों को अच्छे से एग्जीक्यूट कर सकते हैं। वाक्यों के प्रकार पढ़ने के बाद में हमें वाक्य की शुद्धि पढ़ना होगा। वाक्य की शुद्धि का मतलब है कि बहुत सारे वाक्य दिए होंगे, जैसे आपको एक वाक्य दिया है फिर उसमें आपको शुद्धि करनी है कि किस पार्ट में शुद्धि है, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं एरर स्पॉटिंग या स्पॉटिंग द एरर, ओके। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चंस यहां पर बनेंगे। और आपको वर्तनी शुद्धि पढ़ना होगा, जिसका मतलब होता है स्पेलिंग मिस्टेक। ये आप जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने आपके स्ट्रांग हो जाएंगे। ये लगभग अगर आपने 500 वर्ड से लेकर 1000 वर्ड आपने बना दिए तो आपको एक अप्रोच डेवलप हो जाएगी कि किस तरह से मुझे किस पार्ट में एरर हो सकती है, ओके। कहीं कहीं पर आशीर्वाद लिखा होता है तो वो गलत तरह से लिखा होता है, तो हमें उसको सही तरह से लिखना होता है। ऐसे प्रश्न भी हमारे वहां पर पूछे जा सकते हैं। फाइन। अब अगर मैं बात करूं संधि की, तो संधि क्या होती है, कितने तरीके की संधि होती है, या फिर संधि विच्छेद हमें कैसे करना है। अगर हमें कोई वर्ड दिया है तो उसका संधि विच्छेद कैसे करना है, तो ये चीजें भी हमें पढ़नी पड़ेंगी। समास की बात करूं, समास कितने प्रकार के होते हैं और वो है क्या चीज, इसका हम यूज कैसे करेंगे, ये चीजें भी हमें साथ में पढ़नी पड़ेंगी। अब बात करते हैं दोस्तों पर्यायवाची की। ये हमारा जो गद्यांश का क्वेश्चन है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। गद्यांश में पर्यायवाची और विलोम शब्द आपसे पूछे जाएंगे, तो ये आपके स्ट्रांग होने जरूरी हैं। समान अर्थ के शब्द, ऐसे शब्द जिनका अर्थ समान होता है, उनके बारे में भी आपको जानकारी लेना जरूरी होगी। और अनेक शब्द के लिए एक शब्द, ओके, ये भी आपको पता होने जरूरी है। और अगर मैं बताऊं वाक्यांश को उचित क्रम में लगाना, जिसको हम कहते हैं पैराजम्बल्स इंग्लिश में, कि आपको पांच वाक्य या सात वाक्य दिए हैं, इनको आपको एक क्रम में लगाना होता है। रिक्त स्थानों की पूर्ति की बात की जाए तो यह भी आपको पढ़ना होगा, आपसे एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। और अनुच्छेद में रिक्त स्थान, इसका क्या मतलब होता है कि एक बड़ा सा आपको गद्यांश दिया होगा और उस गद्यांश में हमें कुछ रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी होगी। ओके, और मुहावरे आपको पता होने जरूरी है, जिनको हम इंग्लिश में इडियम्स कहते हैं। मुहावरों का अगर आपको ज्ञान होगा तो आप गद्यांश में कोई भी मुहावरा पूछा जाएगा वो आप बना सकते हैं। और अपठित गद्यांश जिसको हम कहते हैं कि अनसीन पैसेज, मतलब कि कंप्रहेंशन इंग्लिश में, तो अपठित पैसेज में क्या होगा कि आपको एक बड़ा सा लगभग 300 वर्ड का एक गद्यांश दिया होगा जिसको आपको समझना होगा वहां पर। ओके, तो इन चीजों को हम सॉल्व करके काफी कुछ अच्छा स्कोर कर सकते हैं। अब दोस्तों हम मेन मुद्दे पर आते हैं कि हमें इन टॉपिक को कवर करने के लिए कौन-कौन सी बुक्स की जरूरत पड़ सकती है। तो देखो, हर एक चीज का हर कोई शॉर्टकट नहीं होता, तो मैं आपको यहाँ पर तीन चीजें बताना चाहूंगा। पहली चीज कि हमें मूल बातें पता होनी चाहिए हिंदी से रिलेटेड, तो उसके लिए हमारी बुक है हिंदी व्याकरण और रचना, जो ल्यूसेंट पब्लिकेशन की है और जिसके राइटर हैं डॉक्टर अरविंद कुमार। ये बुक मार्केट में लगभग आपको दो सौ रुपए के आसपास मिल सकती है, 200 से 250 व्हाटएवर जो भी मिलती है। आप अगर इस बुक को परचेस करते हैं तो आप कितने बड़े से बड़े एग्जाम्स को भी क्वालिफाई कर सकते हैं, वो हिंदी से रिलेटेड अगर है तब, क्योंकि वाक्य को अशुद्धि, वाक्यों को क्रम में लगाना, ये सारे फंडामेंटल नॉलेज जो है वो इस बुक में दिया गया है। तो अगर आप 40 मार्क्स को देख रहे हैं और आपकी हिंदी भाषा में बहुत अधिक रुचि है तो आप इस बुक को जरूर ले लें, क्योंकि इस बुक को लेने के बाद आप क्वेश्चंस बनाएंगे तो आप फैमिलियर हो जाएंगे। बाकी ये दो जो चीजें हैं ये हैं हमारी प्रैक्टिस सेट। ये एक हमारा कोई एनबीआई पब्लिकेशन है, यूथ कंपटीशन टाइम्स, और इसने अवेलेबल कराया है कि रीजनल रूरल बैंक, जो क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक के सामान्य हिंदी का प्रश्न पत्र होता है, उसको इसने उपलब्ध कराया है। तो आप अगर इस बुक को लेने जाएं तो आप एक बार इस बुक के अंदर खोल के देख लें कि यहाँ पर जो हिंदी के प्रश्न पत्र क्या दिए गए हैं। ओके, वैसे सामान्य हिंदी लिखा हुआ है तो डेफिनेटली यहाँ पर सामान्य हिंदी के ही प्रश्न पत्र होंगे। दूसरा, मैं अगर किरण पब्लिकेशन की बात करूं तो किरण पब्लिकेशन में हमारे लिए सामान्य हिंदी का वस्तुनिष्ठ का एक प्रश्न होगा, और ये कंप्लीटली बुक में, इसमें मैं आपको बताना चाहूंगा क्योंकि इस बुक को मैंने देखा हुआ है अपने आप से। तो इस बुक में दोस्तों आपको 5 हल प्रश्न पत्र दिए होंगे हिंदी भाषा के, और उसके बाद में 23 आपको अध्याय दिए हुए हैं। उन 23 अध्याय को आप सॉल्व करने के बाद में काफी कुछ आप अच्छा फील करेंगे। तो ये दोनों में से आप Optional लेंगे, लेकिन ये बुक को आप जरूर ले लें क्योंकि यहाँ पर एरर फ्री बुक है, ल्यूसेंट बहुत स्टैंडर्ड बुक है। इवन जो लोग पीसीएस लेवल की तैयारी करते हैं वो भी इस बुक को फॉलो करते हैं, सामान्य हिंदी ल्यूसेंट की। ओके, तो आप ये बुक मार्केट से जाकर ले लें और इनका रिव्यू भी अच्छा है। और मैं आपको यही कहूँगा कि आप पहली बुक जरूर लें और बाकी इन दोनों बुक्स में से देखने के बाद जो आपको अच्छा लगे वो आप लें। फाइन, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपकी कोई ऐसी क्यूरी है कि आप चाहते हैं कि हम एक कंप्लीट प्रश्न पत्र पूरा एक पूरा क्वेश्चन पेपर आप तक लाएँ, तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर अपनी राय लिखें और आने वाले टाइम पे हम आपको एक कंप्लीट प्रश्न पत्र सॉल्व कर कर बताएंगे कि कैसे आप चीज़ों को सोच रहे हैं, कहां पर कैसे प्रश्न पत्र का मॉडल हो सकता है। लेकिन अगर आप बुक्स को परचेस कर लेते हो और प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हो तो आपको इन चीज़ों की जरूरत नहीं पड़ेगी। Okay, so thank for watching this video. दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। कृपया वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके आप जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी और इस वीडियो को अपने तमाम उन दोस्तों तक भी शेयर करें, आपके ऐसे दोस्त जो कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते, जिन तक कोचिंग नहीं पहुंच पा रही है या उनके गांव में किसी भी तरह का कोई प्राइवेट कोचिंग इंस्टीट्यूशंस नहीं है, उन तक मैं ये वीडियोस बना रहा हूँ। और आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें ताकि हम आप तक ऐसी और भी वीडियोस ला सकें। दोस्तों हमारा फेसबुक का पेज और फेसबुक का ग्रुप भी आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आप तक रेगुलर अपडेट्स आते रहें। सो, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कृपया वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को यहाँ पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें।